इस पिटबूल के बारे में हमें कपिर शेर्मा की भावी का फोन आया था उन्होंने बताया कि इसको किसी ने सडक पे छोड़ दिया और लोग इसको यहां से भगा रहे हैं पर यह कॉल जिस जगा से आई थी हम वो एक तो हमारे फार्म से ढाई गंटे दूर है और दूसरा हमारे पास फार्म पे कोई भी आनिवर रखने की जगा नहीं बची थी पर एक बार जब पता लग जाए कि कोई मुसीबत में है तो बिल्कुल पीछे हट जाना भी आसान नहीं होता हमने विनीटा जी जो अंब के ही पास नदौन में एक शेल्टर चलाती है उनको संपर्क किया पर जब दो बारी प्रयास करने के बाद भी पिटबुल उनके हाथ नहीं आया तो हमने ये फैसला लिया कि हम जाके रेस्क्यू करेंगे और विनीटा जी उसको रखेंगी जब हम वहाँ पहुंचे तो वो सड़क के कोने में बैठा हुआ था और उसके कंदे पे बड़ा सा घाव दिख रहा था हम धीरे धीरे उसके पास गए और हमने उसके सामने कुछ ट्रीट्स रखी वो बड़े मज़े से ट्रीट्स खाने लगी और हमारी तरफ बढ़ने लगी उसके इस बरताव को देखके साहिल ने पने हाथ से उसको ट्रीट्स खिलाने की कोशिश करी और वो बड़े अराम से उसके हाथों से भी ट्रीट्स खाने लगी ये देखके सब निश्चिंत हो गए कि भाई ये तो बड़े अराम से पकड़ी जाएगी और रविंदर ने गाड़ी से केज भी निकाल लिया पर यहीं पे हम चूक गए थे जैसे ही उस पिटबुल की नज़र केज पर पड़ी वो चौकननी हो गए और उसने दो कतम ऐसे पीछे ले लिए जैसे उसको कोई पुरानी याद ताजा हो गई हो और अब हमारी लाख कोश्यों के बाद भी वो हमारे पास नहीं आ रही थी लग यह उसको बता हमने कई टीट्स उसके पास फैकी पर वो इतना घवराच चुकी थी कि वो उटके सड़क के दूसरे खोने में बैट गए लेकिन हालात बहुत अजीब से हो गए थे एक तरफ तो वो डर के हमारे पास नहीं आ रही थी पर दूसरी तरफ वो हमसे डर के भाग भी नहीं रही थी यहां तक कि वो पूरे समय हमारी आखों में आखें मिला के बैटी रही हम जब सड़क पार करके उस तरफ जाते थे तो वो सड़क पार करके इस तरफ आ जाती थी जब कुछ देर तक यही खेल चलता रहा तो हम परिशान होके अपनी वैन में बैठ गए कि क्या किया जाए वो भी दूर जाके construction site के अंदर बैठ गई और हम पर नज़र रखने लगी कि आखिर अखिर अब ये क्या करेंगे हम ने फिर गाड़ी वहीं जाके लगाई जहां पर वो बैठ ही थी और पीछे से नेट डालने के लिए कुदे पर वो काफी तेजी से उचली और वहां से भाग बेगी वो भागी भी बहुत दूर नहीं बस सड़क के दूसरे कोने में जाके बैठ गई हमने सोचा कि अगर हम वैन उसके पास अचानक से जाके रोके और उसके उपर नेट डाल दें तो शायद वो जल्द बाजी में समझ न पाए कि उसके साथ क्या हो रहा है पर गाड़ी उसके पास रोकते ही वो वहां से फिर बाग गई इस चूहे बिल्ली के खेल में दो गंटे बीच चुके थे इसी सब में शाम होने लगी थी और हमें वापिस भी जाना था क्यूंकि जाने में भी धाई गंटे हमें लगने थे अब क्यूंकि हम देख चुके थे कि उस डॉग को चोट लगी है उसको छोड़ के वहां से वापिस आना भी मुश्किल था और यह जगा हमारे फार्म से इतनी दूर थी यहां दुबारा जाना भी मुश्किल था यूँ तो हम लोग अपनी रेस्क्यू किट में केज, नेट, फोलन रोप के साथ साथ डार्ट गन भी रखते हैं पर आज से पहले हमने कभी डार्ट गन कुत्वों पर इस्तमाल करी नहीं दी एक तो कुत्ते बेलों के मुकाबले जादा फूर्तीले होते हैं और दूसरा डा हमने उसको अपने पास लाने की कोशिश करी उसके आगे बढ़ते ही हमने अपनी पोजिशन ले ली जब हमें लगा कि उसका पूरा ध्यान अब ट्रीट पे है तो हमने अपना निशाना साधा पर गन को देखते ही वो डर के पीछे हट गई साहिर ने भी दो कदम पीछे ले अब जब उसका सारा ध्याम फिर से ट्रीट पे गया तो रविंदर ने इशारा किया और साहिर धीरे से आगे बढ़ा उसने निशाना साधा और गन चला दी डार्ट शरीर पे लगते ही वो बहुत तेजी से भागी डार्ट उसके शरीर से निकल के गिर गया पर बेहोशी की दवाई उसके शरीर के अंदर जा चुकी थी थोड़ी दूर जाते ही वो बैठी और नशे की हालत में लेट गई सो गई है सोरी अब जाकी चाह करते हैं उसके लेटते ही साहिल आगे बढ़ा अभी भी उसको पक्का नहीं था कि हमारा डार्ट उसको पूरी तरह बेहोश कर भी पाया है या नहीं इसीलिए वो धीरे धीरे उसके पास जा रहा था जब साहिल को कोई हलचल नहीं दिखी तो साहिल ने उसकर नट डाल दिया लिव दंदा लिव दंदा पर वो भी थोड़ा होश में थी क्योंकि जैसे ही साहिल नेट डाला वो उठ खड़ी हुई पर अंत में उसने हार मान ही ली उसकी आखों में एक शिकन एक शिकायत सी थी जाहिर सी बात है उससे थोड़ा ही पता था कि हम उसे मारने या कहीं ठैक दे क्यों गई थी हमारी सोच आखिरकार हमारे पिछले अनुभवों पर अधारित होती है और हम अपने नए अनुभव इसी सोच के अनुसार परक्ते हैं पालंबुर जाके पता लगा कि इसकी आगे की टांग टूटी हुई है जिसकी वजह से शायद इसको अबैंडन कर दिया और फिर उसकी ये टांग सड़क पे गलत जुड़ गई है वहाँ पर आए एक रिक्ती ने हमें ये भी बताया कि वो जानते हैं कि इसको किस ने अबैंडन किया और वो इसको सारा समय एक केज में बंद रखते थे जब विनीता जी ने उसको अपने बच्चों की तरह प्यार कर सकती है तो इंसान पिट बूल के प्रत्वी अपने रवाईये को अपनी सोच को अपडेट क्यूं नहीं कर सकते हैं